हलो फ्रेंड्स वेलकम इन नेक्स्ट नाइन लाइफ मैं हूँ आपकी होस्ट और दोस्ट चित्रा स्वागत करती हूँ आप सभी का हमारे चैनल और साथ ही साथ हमारे आज के खास प्रोग्राम में दोस्तों हम अपने खास प्रोग्राम में अक्सर ही बात करते हैं बड़ी हस् किस तरह से अपनी जिन्दगी जीती हैं अब इस बात में कोई दोर आए नहीं कि हर घर में अपनी पहचान बनाने वाली बॉलेवुड से लेकर छोटे परदे की ये बड़ी हस्तियां काफी लगजरी लाइफ जीते हैं तो वहीं आज हम आप सभी के सामने लेकर हाजर है टीव सुभान अल्ला की फेमर्स एक्ट्रस जारा सिद्ध की यानि की आईशा सिंग को जहां दोस्तों और आज इस खास प्रोग्राम में हम आईशा सिंग की बायोग्राफी उनके लाइफ स्टाइल के बारे में बात करने वाले हैं बता दे दोस्तों कि उन्होंने अपने एक्टि टीवी शो में काम किया और इस शो के बाद इन दिनों वो नजर आ रही है टीवी शो इश्क सुभान अल्ला में तो वहीं इस शो के जरीए जारा यानि की आईशा लोगों के बीच खूब खबरों में बरी हुई हैं तो वहीं आज हम आप सभी को बताने वाले हैं कबीर की प विशय तो वहीं अगर बात की जाए शो के बारे में तो बता दे कि इन दिनों शो में कबीर संग उनकी शादी का ये ट्रैक चल रहा है जिसे दरशक छोटे परदे पर देखना बेहत ही जादा पसंद कर रही हैं लेकिन बता दे कि इस शो में ट्विस्ट वहां आने वाला है जब जारा को पता चलेगा कि उनके होने वाले पती कबीर पहले ही शादी कर चुकी हैं रुकसार से लेकिन आज इस खास प्रोग्राम में जहां हम बात करने वाले हैं उनकी परसनल लाइफ के बारे में उनकी निज़िस जंदगी के बारे में तो चलिए फिर देर किस बात की बताते हैं आप सभी को आपकी फेवरिट जारा सिद्गी यानि की आईशा सिंग के बारे में जिना आज हम आप सभी को बताएंगे इशा सिंग की बारे में बतारे कि 24 दिसंबर उन्हें सो अथान्य को जन्मी इशा सिंग ने अपने करियर की शरुआत सार 2016 में टीवी से यल इश्क का रंग सफेद से की इश्रों से उन्हें एक खासी पहचार मिली तो वहीं इश्रों क के बाद उन्होंने टीवी सीरियल एका राजवा एक थीर रानी प्ले रोल प्ले किया था इस सीरियल के बद उनको घर घर पे अल्ला में वो जारा कबीर एहमद का किर्लावी भार रही है और दर्शक भी उनको इस किर्दार में काफी जादा पसंद्धी कर नहीं है बता दे कि 20 साल की इश्या आज खर-खर में पहचानी जाती है अब इतनी सी कम उम्र में उन्होंने जिस तरह से अपनी पहचान बनाई है वह वाही कामें पहचानी पर आज उन्हें घर-घर में जादा सिंद्धी के नाम से ही जाना जाता है बता दे टीवी शो इश्क सुभान अल्ला से उन्हें कापी अच्छी खाती पहचान भी मिलते हैं वैस शो के जरी अपने लुक्स के चलते भी वो आम लोगों के भी चर्चा में बनी रहती है अब जहां बात होई है उनकी टीवी शोस के बारे में अगर बात की जाए उनकी फैमली के बारे में तो बताना चाहेंगे आप सभी को की ज़रा सिर्द्धी यानि इशा सिंग के पापा पंकप सिंग जो पेशे से एक बिस्नस मैंग है बहिंती बा का नाम है रेखा सिंग और उनका एक छोटा भाई भी है बुर्द्राक्षे सिंग यानि उनकी फैमिले में सिर्थ इंथी मेंबर है अब छोटे से परिवार के साथ इशा काफी खुश भी रहती है साथ इसाल बताना चाहेंगे आप सभी को कि अकसर ही वो सोशल मीडिया पर अपनी तस्वीरे की शेयर करती नजर आती है जिहां सोशल मीडिया पर काफी एक्टिव रहने वाली इशास हैं आए दिन ही अपनी कोई ना कोई फोटो पोस्ट करती है जिसमें नजर आता है उनका लाइस्टाइब बटा दे दोस्तों की टीवी सीडियल में एक सीरियस की लड़की जारा का करदार में भाने वाली इशा अपने जन्दगी में काफी स्ट्राइलिश और सोशल मीडिया पर एक्टिव रहने वाली साथ ही साथ काफी पुली और काफी ग्लैमर्स भी हैं अब उनके तस्वीरों से आप इस बात वो समझ सकते हैं यहां जहां टीवी सीरियल में उन्हें एक अलग अंदाज में देखा जाता है तो वहीं अपनी असल संदगी में वो इसके ठीक पुल्टा है अगर देखा जाए तो जारा यानि इशा सिंग अपनी सोशल मीडिया पर आए दिन ही अपनी कोई ना कोई तस्मीर कर दिया है अगर बात की जाए उनके गव्या की तो बता दे कि 15 साल की उम्र में जार यानिकी इशा सिंग ने मिस्टीन मध्य प्रदेश का ताज अपने सिर पहना है यानि इस बात में कोई दोनाए नहीं है कि अपने बच्पन से ही वह एक्टिंग में अपना करियर बनाना चाहती थी इसके चलते आज 20 साल की उम्र में वह अपनी अच्छी खासी पहचान बना से कम 50,000 रुपए लेती है आप सभी की फेवे इस जारा सिंदकी जिहां यानि 20 साल की उम्र में जिस तरह से वह अपनी पहचान बना चुकी है तो वहीं अपने इस महनत के वह 50,000 रुपए वसूरती है इस बात में कोई दोर आए नहीं है कि जिस तरह से उन्होंने अपना कर और बनाया है वो वागई कामने तारीफ है और शायद इसी के चलते आज वो लगातार ही सफलता के कदम चुप खबरों में बना हुआ है तो वहीं शो की स्टार कास्ट भी किसी ना किसी तरह से चर्चा में बनी ही रहती है जिस तरह से शो में कबीर और जारा की केमिस्ट्री की दर्शक काफी पसंद कर रही है तो वहीं बता दे कि हाल ही में दोनों की एक वीडियो सामने आई है जिसमें कबीर और जारा शो के सेट पर एक दूसरे के साथ काफी कोजी होते नसल आई है आप भी देखिए शो के सेट पर जारा संग कबीर का ये मस्ती भड़ा अंदाज क्को पर जारा जढ आज है टूसमेंस इह अचिए अची जो आफ झाले झे झाले के जड़िए इव आप झाले कि एँ छूडिएए श्याले कि एँ झाले कुछ टाय। टाय। ओविल एए जंड पुछ प्राइल लेगे जिपीड़ी खेए अमाँ खेए कुछ फेए कुछ प्राइल फेए सब्सक्राइब आप सब्सक्राइब अब शोव में जहां जारा और कबीर को काफी पसंद किया जा रहा है तो वहीं अब शोव के फैंस उनकी रियल लाइफ के बारे में जाना तो जानते होंगे तो बता दे आप सभी को कि अपने असल जिन्दगी में कभी रोज जारा एक दूसरे के इक काफी अलीब है अगी बात हम नहीं बलकि उनकी ये तस्वीरे कह रही हैं जिसे आप ही देख पा रही होंगे इस खास रिपोर्ट के ज़रीए अगर देखा जो है तो जो शो में अलग ही अपतार भी नसर आपा है तो बढ़ी अपनी असल जिन्दगी में जारा काफी चलूरी हैं ठीक ऐते ही हैं कभी अब दोनों ही अपनी असल जिन्दगी में काफी मौस्तिकोर हैं जो हर पल में मुस्कुराने का कोई ना कोई बहाना जोन ही लेते हैं यानि आईशा सिंग अपने जिन्दगी में इसके बिलकुल उलट है जानी जासा की हम बता चुकी हैं कि अपनी असल जिन्दगी में वो काफी जादा नोटी, शरारती और मस्ती खोर है तो वहीं ये भी हम अक्सर ही बताते रहते हैं कि अपने टीवी शो यानि इश्क सुभान अल्ला के सेट पर अपने को स्टार्स के साथ वो काफी मस्ती करती हुई भी नजर आती हैं वहीं बता दे कि इतनी से उम्र में वो काफी जादा फैन फॉलोइंग भी रखती हैं वेल दोस्तों अब समय हो चुका है आप सभी से विदा लेने का लेकिन वादा करते हैं कि एक बार जल्ड ही रोतेंग एक ऐसे ही खास प्रोग्राम के साथ लेकिन तब तक के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले